जय हिंद साथियों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? तो आप लोगों की जो भारी मांग चल रही थी और आप लोगों के दिमाग में पता नहीं पेपर होने के बाद में ये कैसे चलता रहता है, कट ऑफ देखते हैं, कट ऑफ देखते हैं, कट ऑफ देखते हैं। आप ये क्यों नहीं देखते कि मेरा पेपर कैसा हुआ है, मैं पेपर से पहले कितने दिन तक तैयारी करता था, मैंने छह महीने तैयारी की है, एक साल की है, या मैंने तीन महीने तैयारी की है, या एक महीने तैयारी की है। कई तो ऐसा भी है जो एक महीना पढ़ और वे भी कट ऑफ देख रहा है। तो चलो मैं बात करता हूं आप लोगों के सामने कि Rajasthan CET जो आपका एग्जाम था, जिसकी पहले चार पारियां पहले हुई और उसके बाद दो पारियां उसके बाद में हो चुकी है, उसमें अपने बात करते हैं कट ऑफ की और अब हम किसकी तैयारी करें, आइए थोड़ा जानते हैं और मैं कुछ आपको एक आकलन बताता हूं। ये आज एक कमेंट आया था एक विद्यार्थी का, सर आपसे निवेदन है कि आप ये भविष्यवाणी करना छोड़ दें, आपके कहने पर CET में कला संस्कृति व इतिहास पढ़ी थी, क्योंकि आपने ये कहा था कि नब्बे से पिचानवे क्वेश्चन आएंगे, ये इसने लिखा है, पिचानवे क्वेश्चन की जगह सिर्फ आठ क्वेश्चन आए, ये इस मोहतरमा ने लिखा है। तो मैं ये कहना चाहता हूं, देखो कि हाथी जो है वो चलता ही रहता है और बाकी जो है उस पर उंगलियां उठाते रहते हैं। मेरा एक वीडियो था, अगर वो देखा हो किसी ने तो ये वीडियो था, उसमें मैंने कहा था कि भूगोल के दस परसेंट मिलेंगे, इतिहास के दस परसेंट मिलेंगे और कला संस्कृति के दस परसेंट मिलेंगे। तब भी किसी ने कहा कि ये भी आकलन गलत है। करंट अफेयर्स, इंडिया जीके, ये सारे मिला के मैंने यहां तक ये लगभग आप लोगों को ये बताया था। ये देखो दस, बीस, तीस और तीस, साठ, साठ परसेंट मैंने जीके के बताए थे, जबकि एग्जाम में आए पैंसठ। यहां वाला जो आकलन किया था अंग्रेजी में आपको यहां पर पंद्रह की जगह दस मिले, गणित की पंद्रह की जगह बीस मिले, विज्ञान की जगह बीस मिले, हिंदी की जगह दस मिले और यहां पर अपने कह दे पांच पांच इस प्रकार से करके कुछ इनका रेशो रहा था। तो ये तो देखो आकलन था जो लगभग इतना ही स्टीक बैठता है, पांच परसेंट ऊपर हो जाते हैं तो पांच परसेंट नीचे हो जाते हैं। उसी प्रकार जब ये ऐसे कहे तो मैंने कहा भी दिया इसको रिप्लाई में कि मैंने तो कहा था भाई आप ऐसा नहीं कहा, आप दिखाओ कहां कहा हुआ है, ठीक है। और बाकी तय करता है आप सब पर। CET स्नातक स्तर का एग्जाम था जिसमें ये रेशो बहुत कम रहा था और ये जो आया तो इसमें ये बहुत ज्यादा रेशो हो गया। कई बार तो ऐसा भी हुआ है एग्जाम में, आपने देखा होगा कि सिलेबस दिया जाता है और पेपर में उससे प्रश्न ही नहीं आता है। तो ये जरूरी नहीं है कि जो एग्जामिनर, जब भर्ती कराने वाला बोर्ड आपको सिलेबस जारी करने के बाद प्रश्न नहीं पूछता है। आपने CET का एग्जाम दिया, आप अपने दिमाग से, अपने दिल से, ईमानदारी से बताइएगा मुझे, कमेंट जरूर करके बताना। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं, उन लोगों के लिए पूछ रहा हूं मैं, अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो जो यहां पर विज्ञान के प्रश्न पूछे गए थे, ये ऐसे कुछ प्रश्न थे जो बारहवीं क्लास तक तो शुरू ही नहीं होते हैं। एमए, एमएससी जो करते हैं ना, बीएससी, एमएससी जो करते हैं, उन लोगों को ये प्रश्न आते हैं। और कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो पहली बार इतिहास में पूछे जाते हैं। जो प्रश्न पहली बार इतिहास में आए वो किसी कोचिंग संस्थान में कहीं नहीं करवाए गए। फिर भी मेरे द्वारा आप लोगों को एक बैच जारी किया गया था, लास्ट के सिर्फ बीस दिन मिले, इक्यावन रुपए का जादुई बैच था।
अब उसके अंदर जैसे कुछ टॉपिक मैंने करवाए भी नहीं थे, क्योंकि सारे टॉपिक आप सोचिएगा कि इन रोशनी के करने क्यों करवाया जा सके, फिर कुछ बीच में काम भी हो गया था, बीमार भी हो गया था, आपको भी बताया था मैंने, तो इस कारण जो है वो सारे टॉपिक नहीं करवाए, लेकिन फिर भी जितना कहा उससे ज्यादा मैंने यहां पर करवाया था। मैथ की क्लास भी लगवा दी थी, वो तो मैंने कही नहीं थी, कंप्यूटर भी कहा नहीं था, वो भी करवा दिया था, ताकि आपका चाहे एक पर्सन भी मिल जाए एक दिन में तो आपका फायदा हो जाए। अब उसके बाद आप पेपर देकर आए, अब आप पेपर हॉल में बैठे थे, उसका मुझे नहीं पता। ये अपना टेलीग्राम चैनल है ashu gk trick नाम से, जहां पर एक लाख चौरानवे हजार चौरानवे हजार विद्यार्थियों का जो विश्वास है वो इस पर यहां बना हुआ। इसके अंदर हमने वोट पोल करवाया था। इस वोट पोल में लगभग चौंतीस हजार कितने विद्यार्थियों ने वोट पोल किया, चौंतीस हजार विद्यार्थियों ने वोट पोल किया, जिसमें से लगभग सबका जो वोट नंबर प्रतिशत रहा वो था चौंतीस प्रतिशत, सबसे ज्यादा यहां। तो कहने का मतलब है कि अनुमानित कट ऑफ हम लेकर चलें, गर्ल्स की, बॉयज की, या अपने कहें ओबीसी, जनरल, टीएसपी, सारा की जोड़ लिया, तो आप ये दोनों के आधार पर तय कर लिया कि पैंसठ से पिचासी प्रतिशत तक। अब ये आप ये कहोगे कि ये तो आपने बताई है, मैं कहां बता रहा हूं भैया, वोट पोल टेलीग्राम में आप खुद जाकर देख लें, आप लोगों ने किए हैं, आप ही के तो नंबर है, तो आप लोगों ने बताया है और आप ही के आकलन पर यह बात कही है। फिर यहां पर नब्बे से सौ प्रतिशत वालों का रेशियो भी थोड़ा सा ठीक है, तो हम ये मान लें कि कुछ विद्यार्थी जो हैं वो सौ तक पहुंच गए होंगे। लेकिन आप एक बात सोचें कि Rajasthan में इतनी सारी कोचिंग्स हैं, इतने बड़े बड़े सेंटर हैं, उन सभी ने परीक्षा से पहले बहुत सारी तैयारियां करवाई, बहुत सारे कोर्स भी दिए होंगे, लेकिन वो सारे टीचर खुद भी आकर जो है पेपर का सॉल्यूशन नहीं करा पा रहे थे। और मैं मैंने अकेले ही सारा कुछ करवाना था, जो टीम थी, अगर हमारा जो कोर्स जिसने लिया था सीईटी एलडीसी की तैयारी की, मैथ बहुत अच्छे से करवाई गई थी, इंग्लिश बहुत अच्छे से करवाई गई, हिंदी, उन सबको तो हमने करवाया था, लेकिन अंतिम समय में इस जादुई बैच के अंदर भी जितना कुछ करवाया गया और खुद ने आंसर की हल करवाई थी, जितने प्रश्न आ रहे थे करवा दिए। तो भी मैं भी ये कहूं कि आपका जब डेढ़ सौ प्रश्नों का पेपर हुआ, इसमें से एक विद्यार्थी जिसने फुल अच्छे से तैयारी कर रखी हो, करंट जीके सब कुछ पढ़ा हो, तो पैंसठ परसेंट अगर जीके के उनके आए थे ना, अगर वो जीके वाला विद्यार्थी था तो पैंसठ में से तो वो चालीस ही करके आया था। और अगर कहूं कि मैं साइंस मैथ वाले थे, बीस बीस चालीस वाले थे, तो इनमें से साइंस मैथ वालों के भी कितने परसेंट सही हो रहे हैं, तीस ही परसेंट सही हो रहे हैं। तो अपने रेशो बनाए जीके तीस सत्तर और दस पिचासी। तो अपने बात करें कि यहां पर हमारे पास में क्या क्या कितने परसेंट वाला सेफ स्कोर में जा रहा है, कि गुरुजी एक तो जा रहा है पिचासी क्वेश्चन से लेकर।
और 100 के मध्य, और एक लास्ट एवरेज आ रही है जो पैंसठ आ रही है। और आपको पता है कि 15 गुना आपको बुलाए जाएंगे, इसलिए आपको घबराना नहीं है। अब रही बात आरएससी और पुलिस की, उसके बाद अभी इसके बाद एक वीडियो और आ रहा है जिसके अंदर आप जानेंगे कि आरएससी क्या होती है, पुलिस क्या होती है, कौन सी शामिल होगी, कौन सी नहीं होगी। आप उसको पूरा विस्तार से पढ़िएगा, आपको पता चल जाएगा। मैं पुलिस के आला जो विभाग है उनके बारे में आपको मैं बताऊंगा ताकि आप जान सके। बाकी ईमानदारी आपकी है, आपने ही बताए हैं, ये आप ही के नंबर है, कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं। आपने देखा होगा कि आरएस प्री का जो एग्जाम होता है सेम सीटी का एग्जाम वैसा ही रहा है, तो वहां पर भी जब 58, 60 वाले पास हो सकते हैं तो यहां पर भी हम ये माने कि 65 वाले भी पास हो सकते हैं। अब वो एक अंग्रेजी में बोलिया करा नॉर्मलाइजेशन जो क्या ही करया करा है, अगर भी मान सुमेलित करा भी किसका पेपर का लेवल हार्ड ज्यादा ऐसे करके रहा, तो फिर अपने ये मान लेंगे कि 85 से 100 वाले रहेंगे। और अब आगे आपको तैयारी कौन सी करनी है उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो आ रहा है, उसको देखेंगे। जय हिंद, जय भारत।